आप देख रहे हैं saugandh TV, सौगंध वतन की।
कई बार विपक्ष एक नैरेटिव सेट करने की कोशिश करता है, झूठे नैरेटिव फैलाने की कोशिश करता है। मुझे लगता है कि अगर ये मामला एक साल तक चला गया किसी भी तरीके से, तो मुझे लगता नहीं ये अलायंस जुड़ी रहेगी। इंदिरा जी अगर चाहती तो उस हिस्से को, पर्टिकुलर हिस्से को हिंदुस्तान में दोबारा से विलय कर सकती थी, ठीक है। तो ये तोड़ों की ही राजनीति थी, चाहे वो नेहरू जी की थी चाहे इंदिरा जी की थी।
नमस्कार, मैं हूं तुषार और आप देख रहे हैं saugandh TV. शशि थरूर का भी हाल में एक बयान आया, उन्होंने कहा है कि जो सरकार है वो इस बार चुनाव, जो लोकसभा के चुनाव है वो पहले करा सकती है। अब ये ऐसा बयान पहले भी ममता बनर्जी ने दे दिया है, साथ ही साथ इंडिया अलायंस के कई नेताओं ने ये कयास लगाए हैं कि इस बार चुनाव पहले हो सकते हैं। अब सरकार क्यों पहले चुनाव करवा रही है, इसका जवाब हम जनता से जानेंगे और उनसे बात करेंगे और पूछेंगे कि आखिर सरकार को पहले चुनाव कराने की आवश्यकता क्यों पड़ रही है, जिस तरह से विपक्ष कयास लगा रहा है। सर, क्या लग रहा है, क्यों ऐसा होने वाला है?
सर, पहली बात तो ये विपक्ष के कयास लगाए जा रहे हैं। अभी तक किसी भी मतलब सत्ता पक्ष के किसी भी नेता ने इस तरह की कोई टिप्पणी नहीं करी है कि समय से पहले चुनाव कराए जाएंगे। तो विपक्ष हो सकता है कि ये कयास लगा रहा हो, क्योंकि अभी जो इंडिया अलायंस के बाद में जो भारत नाम, इंडिया और भारत का भी एक मुद्दा चलाया गया, जिस पे बाद में सत्ता पक्ष ने आके क्लैरिफिकेशन दिया कि अभी तक तो हमने ऐसा कुछ कहा नहीं है। तो कई बार एक नैरेटिव सेट करता है विपक्ष, कई बार विपक्ष एक नैरेटिव सेट करने की कोशिश करता है, झूठे नैरेटिव फैलाने की कोशिश करता है। तो हो सकता है कि ये उसी तरीके का एक नैरेटिव हो कि ये पहले चुनाव कराना चाहते हैं। और अगर वो पहले चुनाव कराते भी हैं तो मुझे नहीं लगता कि विपक्ष को कोई इससे आपत्ति होनी चाहिए, क्योंकि जब एक तरफ इंडिया अलायंस ये कह रहा है कि हम तो जीते हुए हैं, मोदी जी डर गए हैं और इस बार 140 करोड़ की जनसंख्या हमारे साथ है, जब आपके साथ 140 करोड़ की जनसंख्या आप ये दम भर रहे हो, तो इलेक्शन चाहे आज हो, चाहे छः महीने बाद हो, चाहे एक साल बाद हो, तो आपको क्या फ़र्क पड़ता है? फिर तो जनता अगर आपके पक्ष में तो आपको डरना ही नहीं चाहिए। तो ये विपक्ष एक शगुफा छोड़ रहा है फिर से, जैसे इन्होंने राफेल का झूठा मुद्दा उठाया, मुँह की खाई, चौकीदार चोर है का नारा दिया, मुँह की खाई। जनता ने 2014 2019 में बीजेपी गवर्नमेंट को चुनकर भेजा, 2024 में फिर से बीजेपी गवर्नमेंट चुनकर आएगी, चाहे चुनाव वो पहले हो चाहे बाद में हो।
जो इंडिया अलायंस है, उन जो शशि थरूर है, उनका ये कहना है कि सरकार पहले चुनाव इसलिए कराई है क्योंकि वो जानते हैं कि जिस तरह से 28 पार्टियां एक इस अलायंस में जुड़ी हुई हैं, उन्हें हर चीज़ की तैयारी करने में एक वक्त लगेगा। तो सरकार ये चाहती है कि तैयारी करने का वक्त ना दिया जाए और उस तरह से तैयारी ना हो पाए जिस तरह से वो लड़ सके, तो इस वजह से सरकार पहले चुनाव करवा सकती है। तो ये उनका एक मत है जिस तरह से वो कह रहे हैं।
ठीक है, उनका अपना मत हो सकता है, लेकिन आप एक चीज़ बताइए ना कि चुनाव तो वैसे भी 2024 में होने ही होने हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि सभी पार्टियाँ अब चुनाव से जस्ट पहले ही तैयारियाँ कर रही है। तैयारी तो ये आज से चल नहीं रही है, ये तो 2014 से ही लगे हुए हैं तैयारी में, किसी की भी तरीके से हम मोदी को हटा दें। मैं आज की बात नहीं बताऊंगा आपको, जब बिहार में चुनाव हुए थे तब भी एक महागठबंधन 2019 में भी बना था। लालू यादव, मुलायम सिंह यादव, केजरी अरविंद केजरीवाल सब लोग बिहार में मंच पर एक साथ आए थे, तब भी इन्होंने तैयारियां करी थी, लेकिन ये फेल हो गए थे। आज दोबारा से क्या ये इन्होंने बीच में तैयारी छोड़ दी थी? एक अच्छा नेता कभी अपनी तैयारी तो नहीं छोड़ता है, लेकिन इन्होंने क्या अपनी तैयारी छोड़ दी थी जो इन्हें अब तैयारी करने का मौका चाहिए?
नहीं, वो अपने अलायंस को ये सतर्क कर रहे हैं कि हम तो तैयार हैं, लेकिन सरकार ऐसा करेगी कि हम बेहतरीन तैयारी ना कर पाए, उनका ये कहना।
सर बेहतरीन तैयारी हो भी नहीं सकती है इनकी, आप इस चीज़ को समझिए। अभी तो आप देखिए, बल्कि अगर अभी इलेक्शन हो जाए तो शायद अलायंस जुड़ी रहे। मुझे लगता है कि अगर ये मामला एक साल तक चला गया किसी भी तरीके से, तो मुझे लगता नहीं ये अलायंस जुड़ी रहेगी। आप बताइए ना, आपके पास में, आप तो डेली न्यूज़ कर रहे हो, क्या विपक्ष के पास में एक प्रमुख दावेदार है प्रधानमंत्री पद के लिए? उसका एक नाम बता दे पूरा विपक्ष मिलके।
विपक्ष का ये कहना है कि सतहत्तर में इंदिरा गांधी के खिलाफ भी इस तरह का एक गठबंधन बना था, उस समय भी कोई एक उम्मीदवार नहीं था, लेकिन इंदिरा गांधी हारी थी और इंदिरा गांधी का चेहरा उस समय बहुत कद्दावर कल्ट नेता थी, बावजूद इसके वो हार गई थी सतहत्तर का चुनाव। तो वही चीज़ जैसे आम आदमी पार्टी के जो नेता राघव चड्ढा, वो भी इंडिया अलायंस के ही मेंबर है, उन्होंने भी ये बात कही है कि सतहत्तर में जिस तरह इंदिरा गांधी हार सकती है, जो पाकिस्तान के दो टुकड़े करवा सकती है, तो इन्होंने तो वैसा कुछ किया भी नहीं है, क्या इन्हें हराना मुमकिन नहीं है?
हाँ, तो अब मैं वही बता देता हूँ सर कि एग्जैक्टली ये पॉइंट है कि इन्होंने तो ऐसा कुछ किया नहीं कि दो टुकड़े करवा दिए, ठीक है, पाकिस्तान के टुकड़े नहीं हुए थे वो, असल में हिंदुस्तान के ही टुकड़े हुए थे। सैंतालीस में
पाकिस्तान और बांग्लादेश जो अलग हुआ उसकी बात कर रहे थे।
सैंतालीस में दो देश हो गए, पाकिस्तान और हिंदुस्तान। पाकिस्तान के पास जो एक हिस्सा गया, बड़ा हिस्सा, उसमें से जब इकहत्तर का युद्ध हुआ उस समय पर पाकिस्तानी सेना घुटनों पर थी। अगर इंदिरा जी की नीयत साफ होती, इंदिरा जी अगर चाहती तो उस हिस्से को, पर्टिकुलर हिस्से को हिंदुस्तान में दोबारा से विलय कर सकती थी। लेकिन उन्होंने क्या काम करा कि एक टुकड़ा तो पहले से था ही था पाकिस्तान का, जो हिंदुस्तान का हो सकता था, उस पर एक और देश दे दिया, बांग्लादेश। ठीक है, तो ये तोड़ों की ही राजनीति थी, चाहे वो नेहरू जी की थी चाहे इंदिरा जी की थी। तो बीजेपी ऐसी तोड़ो राजनीति नहीं करती। बीजेपी तो साफ कहते हैं कि आज भी हमारा तो अखंड भारत है।
तो अखंड भारत में अगर अखंड भारत का सपना देखते हैं तो उसमें भी तो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान जैसे देश आएंगे ना अखंड भारत में, तो वो सारे देश है फिर।
सर आएंगे, समय आएगा, कभी वो भी दिन आएगा। हम लोगों ने तो हिंदुस्तान में मैं बचपन से सुनता आ रहा था कि सब यही कहते थे, बड़े बूढ़े भी कहते थे कि राम मंदिर सिर्फ एक मुद्दा है, कभी नहीं बनेगा। लेकिन आज हम उसके विटनेस हैं, हमारी आंखों के आगे बन रहा है। ये वही विपक्ष है जो ये कहता था कि अगर पूरे हिंदुस्तान को वैक्सीनेशन जिस स्पीड से चल रही है ऐसे करेंगे तो 400 कुछ साल बता दिए थे इसी राघव चड्ढा ने आपको याद होगा इसी राघव चड्ढा ने न्यूज़ पर आकर बाकायदा 400 कुछ साल बता देते। एक कांग्रेस के प्रवक्ता हैं मोटे से गौरव बल्लभ जी, उन्होंने भी कई सौ साल बता दिए थे कि इस स्पीड से तो इतने साल लग जाएंगे, लेकिन क्या हुआ, कोविड की पूरी वैक्सीनेशन दो साल के अंदर में हो गई। तो ये लोग एक झूठा नैरेटिव फैलाने की कोशिश करते हैं और मोदी जी इनके उस पर पानी फेर देते हैं मंसूबों पर। वो अपने पथ पर पूरी मजबूती के साथ चल रहे हैं, अग्रसर हैं और देश को एक तरक्की के पथ पर लेकर जा रहे हैं और इसी आधार पर जनता उनको 2024 में फिर से चुनकर लाएगी, ये मैं आपको डंके की चोट पर कह सकता हूँ। दूसरी बात कि इनके पास सच में जो आपने कहा 77 में चुनाव इंदिरा जी हार गई थी, इसी तरीके का एक नैरेटिव बना था और ये सारी चीज़ें हुई थी। तो 77 में इंदिरा जी के चुनाव हारने का प्रमुख रीजन ये था कि उससे पहले सन 75 में उन्होंने ढाई साल की अघोषित इमरजेंसी लगाई थी।
घोषित।
हाँ, वही जो रात को दो बजे जाके ढाई बजे जाकर और आपका जज से साइन कराकर और पूरे देश में इमरजेंसी लगा दी थी। उससे देश के अंदर में बहुत ज़्यादा रोष था। कई मीडिया के कर्मचारी, कई नेता, कई सामान्य नागरिक भी जेल में ठूसे गए थे उस समय पर ज़बरदस्ती। तो वो एक जनता के अंदर आक्रोश था जिसकी वजह से इंदिरा जी सतहत्तर में तो चुनाव हारी, क्योंकि इमरजेंसी हटने के जस्ट बाद चुनाव हुआ और वो घुस एक्शन का रिएक्शन था, वो चुनाव हार गई। लेकिन शायद अगर आप जानते हो सन अठहत्तर में दोबारा से चुनाव हुए थे और इंदिरा गांधी पूर्ण बहुमत से आई थी। उसके बाद इंदिरा गांधी सन अठहत्तर में पूर्ण बहुमत से आई हैं। इंदिरा गांधी के बाद पूरे कांग्रेस में अगर कोई पूर्ण बहुमत से नेता आया है तो सिर्फ एक बार इंदिरा जी की डेथ के बाद में राजीव गांधी पूर्ण बहुमत से आए हैं। उसके बाद पूरी कांग्रेस में कोई भी पूर्ण बहुमत से कभी नहीं आया, हमेशा गठबंधन की सरकार रही। लेकिन नरेंद्र मोदी सरकार 2014 से आज तक पूर्ण बहुमत से है, तो वो सिर्फ और सिर्फ इसीलिए है अपनी साफ सुथरी नीयत और अपने आ, क्या कहते हैं उसको दूरदृष्टता की वजह से। हाँ।
तो जैसा तो जैसा कि आपने देखा कि हमने लोगों से बात की और लोगों का सीधे तौर पे कहना है कि चुनाव पहले कराया जाए, बाद में कराया जाए, लेकिन इससे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि जो नेता तैयार है वो तो तैयार आज भी है, कल भी रहेगा और जब भी चुनाव हो तब भी रहेगा। और इसी तरह से इंडिया जो गठबंधन है उनका भी कहना है कि हम तैयार हैं, लेकिन सतर्क रहने की ज़रूरत है, क्योंकि सरकार कभी नहीं चाहेगा कि इतना बड़ा गठबंधन कारगर तौर पे इस तरीके से काम करे जो उसको वक्त मिल सके। तो अब आने वाले वक्त में देखते हैं कि क्या सरकार सच में पहले चुनाव करवाती है या फिर प्रॉपर तरीके से जो मई जून में जो चुनाव होते हैं उसी समय चुनाव होंगे। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहे saugandh tv. धन्यवाद।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।